आज हम देखेंगे कि स्थानीय कक्षाएँ जो कक्षा एक से चार है या फिर कक्षा छः व सात का रिजल्ट कैसे तैयार करें। साथ ही रिजल्ट तैयार करते समय हमें कौन-कौन सी समस्याएँ आ सकती हैं, इसके अतिरिक्त इसमें जो सहशैक्षिक क्षेत्रों का मूल्यांकन है या फिर व्यक्तिगत सामाजिक क्षेत्रों का मूल्यांकन है, वो कितने माहों के आधार पर इसमें छात्रों को अंक व ग्रेड देना है और प्राथमिक व माध्यमिक शालाओं में कुल शिक्षण दिवस कितने होंगे, इन सभी बिंदुओं पर हम बिंदुवार चर्चा करेंगे। साथ ही देखेंगे कि इन कक्षाओं का रिजल्ट हम कैसे तैयार कर सकते हैं। इन सभी बिंदुओं पर हम बिंदुवार चर्चा करेंगे। अब रिजल्ट की यदि हम बात करें तो रिजल्ट में मुख्य रूप से दो पत्रक होते हैं। पहला होता है वार्षिक परिणाम अभिलेख पत्रक और दूसरा छात्रों का प्रगति पत्रक, जो मार्कशीट होती है, जो अंक सूची होती है, वो होता है। इसके अतिरिक्त इसमें सांख्यिकी पत्रक भी होता है जिसमें संख्यात्मक जानकारी प्रेषित की जाती है। आज हम केवल वार्षिक परिणाम अभिलेख पत्रक और छात्रों के प्रगति पत्रक पर बात करेंगे। रिजल्ट तैयार करते समय सबसे पहले हमें वार्षिक परिणाम अभिलेख पत्रक तैयार करना होता है और इस पत्रक में छात्र की सामान्य जानकारी होती है और छात्र ने परीक्षा में कितने अंक प्राप्त किया है वो अंक यहाँ पर हमें फिल करना होता है। तो आइए देखते हैं वार्षिक परिणाम अभिलेख पत्रक कैसे भरें। जैसे इसे थोड़ा सा हम जूम कर लेते हैं। वार्षिक परिणाम अभिलेख पत्रक में सबसे पहले सामान्य जानकारी, हमारी शाला की जो सामान्य जानकारी है इसे फिल करना होता है। जैसे जिले का नाम, जन शिक्षा केंद्र का नाम, बसाहट का नाम, अपनी शाला का जो यू डाइस कोड है वो फिल करना होता है। इसके उपरांत विधानसभा क्षेत्र क्रमांक, ग्राम पंचायत या फिर नगर निकाय का नाम और शाला का स्तर कि शाला किस स्तर की है, प्राथमिक स्तर या माध्यमिक स्तर। इसके उपरांत इसमें आगे कुछ समान जानकारी और रहती है, जैसे विकासखंड, ग्राम या वार्ड का नाम, शाला का नाम, वो सारी डिटेल यहाँ पर आ जाती है। इस पत्रक को परिशिष्ट चार ब कहा जाता है। अब इसमें हम देखेंगे कि ऊपर एक संकलित जानकारी हमें फिल करना होता है, जिसमें हमारी शाला में संबंधित कक्षा में कुल नामांकित कितने छात्र हैं, परीक्षा में कितने छात्र सम्मिलित हुए और इन सम्मिलित छात्रों में से ए ग्रेड में कितने छात्र आए हैं, वी में कितने, सी में कितने और डी ग्रेड में कितने छात्र आए हुए हैं। इसके अतिरिक्त ई ग्रेड में विषयवार कितने छात्र हैं उनकी जानकारी इसमें हमें फिल करना होता है, जो कि विशेष शिक्षण की आवश्यकता वाले छात्र होते हैं। अब पत्रक में हम नीचे देखेंगे तो यहाँ पर ऊपर आप देख सकते हैं स्पष्ट लिखा हुआ है विद्यार्थी की सामान्य जानकारी। तो इस पार्ट में विद्यार्थी की सामान्य जानकारी जैसे छात्र का नाम, माता का नाम, पिता का नाम, डेट ऑफ बर्थ, इस प्रकार की सभी सामान्य जानकारी हमें फिल करना होगा। इसके उपरांत इसमें हम देखेंगे कि शैक्षिक क्षेत्रों का मूल्यांकन अर्थात अर्धवार्षिक प्राप्तांक यहाँ पर दर्ज करना है। इसमें सेकंड पार्ट है शैक्षिक क्षेत्रों का मूल्यांकन, जो कि वार्षिक प्राप्तांक के लिए इसमें दिया गया है। अब इसमें जो अंक हमें फिल करना है वो आप देख सकते हैं कि दो पार्ट में है। जैसे अर्धवार्षिक जो प्रतिभा पर्व हुआ था वो भी दो पार्ट में हुआ था, जिसमें एक प्रोजेक्ट की वर्कशीट थी और दूसरी लिखित की वर्कशीट थी। तो लिखित की जो वर्कशीट थी वो 30 अंकों की थी और प्रोजेक्ट की वर्कशीट 20 अंकों में। तो दोनों वर्कशीटों में छात्रों ने अलग-अलग कितने अंक प्राप्त किया है वो अर्धवार्षिक वाले जो शैक्षिक क्षेत्रों का मूल्यांकन है अर्धवार्षिक का, इसमें हमें अलग-अलग फिल करना है। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखित 30 अंक के लिए है, तो अब इस 30 अंक में प्रथम भाषा में छात्र ने कितने अंक प्राप्त किया है वो अंक आप यहाँ पर फिल करें। इसके उपरांत जो प्रोजेक्ट की वर्कशीट है इसमें कितने अंक छात्र ने प्राप्त किया है वो आपको इसमें फिल करना होगा। इसी प्रकार सभी विषयों की जानकारी आपको अर्धवार्षिक के लिए फिल कर देना है। यहाँ पर ध्यान रखना है कि दो पार्ट में आपको जो अंक है, जो छात्रों के प्राप्त अंक हैं वो फिल करना है, लिखित की वर्कशीट के अलग और प्रोजेक्ट की वर्कशीट के अलग। इसके उपरांत छात्रों ने वार्षिक मूल्यांकन में कुल कितने अंक प्राप्त किया है वो दर्ज करना होगा। अब यहाँ पर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। वार्षिक मूल्यांकन जो था वो 100 अंकों का था और इसमें 60 अंक लिखित की वर्कशीट थी और 40 अंक प्रोजेक्ट की वर्कशीट थी। तो 60 अंक जो लिखित की वर्कशीट है इसमें छात्र ने कितने अंक प्राप्त किया है वो फिल कर दें और प्रोजेक्ट की वर्कशीट जो कि 40 अंकों की थी इसमें छात्र ने कितने अंक प्राप्त किया है वो फिल कर दें। इस प्रकार सभी विषयों की जानकारी जो छात्रों के प्राप्तांक हैं वो आपको इसमें फिल कर देना है। इसके उपरांत इसमें हम देखेंगे तो सहशैक्षिक क्षेत्रों का जो मूल्यांकन है और व्यक्तिगत सामाजिक गुणों का जो मूल्यांकन है उसकी मार्किंग करना होता है इस पत्रक में। इसमें आप देखेंगे और जो प्रश्न आ रहे थे शिक्षकों के उन पर भी चर्चा करेंगे। जैसे आप देखेंगे कि सहशैक्षिक क्षेत्रों का जो मूल्यांकन है इसमें 5 बिंदु दिए गए हैं और इन 5 बिंदुओं पर छात्रों को अंक देना है। जैसे बिंदु की यदि हम बात करें तो साहित्यिक, सांस्कृतिक, वैज्ञानिक, सृजनात्मकता और खेलकूद, योग, स्काउट और रेड क्रॉस, इस प्रकार से कुल 5 बिंदु इसमें दिए गए हैं। अब यहाँ पर शिक्षक थोड़ा कंफ्यूज हो रहे थे क्योंकि यहाँ पर 20 अंक लिखे हुए हैं। सामान्य तौर पर छात्रों को 20 अंक में से ही अंक दिए जाते हैं, जो पूर्णांक है इनके वो 20 ही रहते हैं। लेकिन इस सत्र में चूंकि शालाएं सितंबर माह से लगी है इसलिए इसके जो अंक हैं वो कम हो जाएंगे। अब प्रश्न आता है कि पूर्णांक यदि 20 नहीं है तब कितने पूर्णांक हमें यहाँ पर रखना है। तो सितंबर माह से यदि अप्रैल तक हम काउंट करते हैं तो 8 माह होते हैं और प्रत्येक पॉइंट में 2 अंक निर्धारित है, तो 8 माह के 16 अंक हो जाएंगे। तो 16 अंकों में से छात्र को आप यहाँ पर मार्किंग कर सकते हैं। लेकिन यदि हम बात करें अप्रैल माह की, तो अप्रैल माह में चूंकि एग्जाम प्रारंभ हो चुके थे तो अप्रैल माह आप काउंट ना करें, एक माह कम हो जाएगा, तो आपको 7 माह इसमें काउंट करना है और 7 माह के जो अंक होंगे, जो पूर्णांक होंगे वो 14 अंक होंगे। तो आपको 14 अंकों में से छात्रों ने जो अंक प्राप्त किए हैं वो आपको इसमें फिल कर देना है। यहाँ पर आप ध्यान रखें कि 7 माह आप लें क्योंकि अप्रैल माह में एग्जाम प्रारंभ हो चुके थे, तो इस माह को आप काउंट ना करें।
अब यदि आपने अप्रैल माह को भी काउंट कर लिया है तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप यहाँ 16 अंकों में से छात्रों के प्राप्तांक को लिख सकते हैं, क्योंकि इसमें हम छात्रों का लगातार मूल्यांकन करते हैं। छात्र जब शाला आ रहा है तब से जब तक शाला में रहेगा तब तक सभी परिस्थिति में हम छात्रों का मूल्यांकन करते हैं। तो आपने अप्रैल माह भी इसमें काउंट कर लिया है तो भी इसमें कोई समस्या नहीं है, और यदि काउंट नहीं किया है तब आप सात माह को काउंट करें और कुल चौदह पूर्णांक इसमें रखें और चौदह अंकों में से छात्रों को जो भी छात्र को अंक आपको देना है वो अंक आप इसमें दे सकते हैं। इसी प्रकार इसमें व्यक्तिगत सामाजिक गुणों का जो मूल्यांकन है इसमें भी छात्रों के जो प्राप्तांक है, जो छात्र को आपको देना हो वो आप दे सकते हैं। अब इसके उपरांत वार्षिक परिणाम प्राप्तांक महायोग, अब यहाँ पर आपको टोटल लिखना है। अब टोटल लिखते समय आपको सावधानी रखना है कि जो आपने सहशैक्षिक क्षेत्रों का मूल्यांकन है और व्यक्तिगत सामाजिक गुणों का मूल्यांकन है, इसमें छात्र को जो भी अंक दिए हैं इन अंकों को यहाँ प्राप्तांक में ऐड नहीं करना है, जोड़ना नहीं है। इसमें केवल शैक्षिक क्षेत्र का मूल्यांकन अर्थात अर्धवार्षिक मूल्यांकन और जो वार्षिक मूल्यांकन में छात्र ने प्राप्तांक प्राप्त किया है, इन प्राप्तांकों को यहाँ पर टोटल करना है। यहाँ पर किसी भी परिस्थिति में सहशैक्षिक क्षेत्रों का मूल्यांकन और व्यक्तिगत सामाजिक गुणों के जो मूल्यांकन है इनके प्राप्तांकों को ऐड नहीं करना है। वहीं पूर्णांक की यदि हम बात करें तो कक्षा एक व दो में तीन विषय होते हैं तो तीन विषयों का 450 अंक पूर्णांक होगा। वहीं कक्षा तीन से पाँच में चार विषय होते हैं तो चार विषयों का जो पूर्णांक है वो 600 अंक रहेगा। वहीं कक्षा छः व सात में छह विषय होते हैं तो छह विषयों का जो पूर्णांक रहेगा 150 अंक प्रति विषय के आधार पर 900 अंक पूर्णांक रहेगा। इसमें यदि कक्षा एक व दो के लिए पत्रक आप तैयार कर रहे हैं तो 450 अंकों में से छात्र ने जितने अंक प्राप्त किया हो वो अंक आपको यहाँ पर फिल करना है। वहीं कक्षा तीन से पाँच के लिए 600 विषयों में से छात्र ने जितने अंक प्राप्त किया हो वो लिखना है और कक्षा छः व सात में 900 पूर्णांक में छात्र ने जितने भी अंक प्राप्त किया हो वो आपको यहाँ पर लिख देना है। अब यहाँ पर एक प्रश्न और आ रहा था कक्षा एक व दो के लिए, थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहा था कि सर इसमें क्या प्रोजेक्ट के अंक अलग से अंकित करना है। तो इसमें बता दें, जैसे पत्रक आप मार्केट से क्रय करेंगे तो कुछ इसी प्रकार से प्राप्त होगा। इसमें कक्षा एक व दो के लिए अलग से पत्रक आपको प्राप्त नहीं होगा। और पत्रक की यदि हम बात करें तो इसमें आप देखेंगे कि लिखित और प्रोजेक्ट दो पॉइंट्स दिए गए हैं, लेकिन कक्षा एक व दो में प्रोजेक्ट का जो है वो मूल्यांकन नहीं किया गया है, केवल लिखित मूल्यांकन हुआ है आदेश अनुसार। और इसमें जो पूर्णांक है वो 100 अंक है वार्षिक मूल्यांकन के लिए और अर्धवार्षिक मूल्यांकन के लिए 50 अंक है, और दोनों में ही केवल लिखित मूल्यांकन छात्रों का किया गया है, प्रोजेक्ट का मूल्यांकन नहीं किया गया है।
तब इस प्रकार से यदि प्रपत्र आपको प्राप्त हो, तब आप यहाँ पर जो 30 अंक लिखा हुआ है इसे क्रॉस करके 50 अंक कर दें और यहाँ पर 50 अंकों में से अर्धवार्षिक में छात्र ने जितने भी अंक प्राप्त किया हो वो सीधे एक बॉक्स में लिख सकते हैं। सेकंड जो प्रोजेक्ट का बॉक्स है इसे आप डैश कर सकते हैं। इसी प्रकार वार्षिक मूल्यांकन में भी 100 अंकों में से लिखित में छात्र ने जितने अंक प्राप्त किया हो वो आप फिल कर दें और प्रोजेक्ट के अंक के लिए आप डैश कर सकते हैं। और इसके उपरांत सहशैक्षिक क्षेत्रों का मूल्यांकन और व्यक्तिगत सामाजिक क्षेत्रों का मूल्यांकन, इसमें आप छात्रों को प्राप्तांक जो भी प्राप्त कर रहे हैं छात्र, वो प्राप्तांक यहाँ पर फिल कर सकते हैं। इसके उपरांत केवल अर्धवार्षिक मूल्यांकन और वार्षिक मूल्यांकन में छात्र ने जितने अंक प्राप्त किया हो वो लास्ट में प्राप्तांक वाला जो टोटल है इसमें आपको टोटल करके लिख देना है। इसके उपरांत इसका ग्रेड आपको फिल करना होगा, तो ग्रेड आप इस टोटल से निकाल सकते हैं। अब प्रश्न आता है कि कुल शिक्षण दिवस कितने रहेंगे। चूंकि शालाएं सितंबर से प्रारंभ हुई, बीच में शालाएं कुछ बंद भी रहीं, तो इसमें हम देखें तो प्राथमिक शालाओं में लगभग एक सौ बावन दिवस शिक्षण दिवस रहे, वहीं माध्यमिक शालाओं में एक सौ पैंसठ दिन शिक्षण दिवस रहे। अब इसमें से छात्र जितने दिन उपस्थित रहा है उसकी संख्या आपको यहाँ पर लिख देना है। इस प्रकार इस पत्रक में सभी छात्रों की जानकारी फिल कर देने के उपरांत अब छात्रों का जो प्रगति पत्रक है वो हमें तैयार करना होता है। तो आइए देखते हैं कि प्रगति पत्रक में कैसे जानकारी फिल करना है। जैसे प्रगति पत्रक की हम बात करें तो कुछ इस प्रकार से प्रगति पत्रक मार्केट से हमें प्राप्त होगा। अब इसमें शिक्षकों का एक प्रश्न और आ रहा था कि सर हमने जो प्रगति पत्रक खरीदा है वो उसमें कुछ चेंज है, तो क्या हम उसमें एंट्री कर सकते हैं? तो इसमें बता दें कि आरएसके से जो निर्देश प्राप्त हुए थे कि आपके पास में पूर्व के जो अभिलेख हैं आप उसमें भी छात्रों का रिजल्ट तैयार कर सकते हैं। स्पष्ट रूप से बताया गया था कि इसमें जो कॉलम यूज नहीं हो रहे हैं उन्हें आप डैश कर दें और इसमें जो यूज है जिसमें एंट्री करना है केवल उन कॉलम्स में आपको एंट्री कर देना है। तो प्रगति पत्रक या वार्षिक परिणाम अभिलेख पत्रक यदि आपके पास में पूर्व के हैं तब आप उसमें भी अपनी शाला के छात्रों का रिजल्ट तैयार कर सकते हैं। आइए देखते हैं इस प्रगति पत्रक को। तो इसमें जो पहला पार्ट है, सामान्य सी जानकारी इसमें रहती है। जैसे पहले पार्ट की हम बात करें तो कुछ इस प्रकार से पार्ट हमें प्राप्त होगा, जिसमें सबसे पहले छात्र का जो नाम है, शाला का नाम है, वो सारी डिटेल इसमें फिल करना होता है। सरल क्रमांक, अनुक्रमांक, कक्षा, किस कक्षा का छात्र है, वो सारी डिटेल इसमें हमें सावधानी से फिल कर देना है। जैसे हम इसे और नीचे करते हैं और यहाँ पर छात्र की जो व्यक्तिगत जानकारी है, जैसे छात्र की ऊंचाई कितनी है सेंटीमीटर में, वजन, दृष्टि, दायां नेत्र, इस प्रकार से जो समान जानकारी है वो सभी जानकारी इसमें पहले पार्ट में आपको फिल कर देना है। इसके उपरांत इसमें जो सेकंड पार्ट होता है जिसमें ग्रेडिंग लिखना रहता है, इस पार्ट की यदि हम बात करें तो शैक्षिक क्षेत्रों का मूल्यांकन, यहाँ पर आपको केवल अर्धवार्षिक मूल्यांकन और वार्षिक मूल्यांकन इनका ग्रेड फिल करना होगा। जैसे आप देखेंगे कि अर्धवार्षिक मूल्यांकन, प्रोजेक्ट कार्य मूल्यांकन 20 अंक के आधार पर प्राप्त ग्रेड, तो यहाँ पर केवल ग्रेडिंग जो प्रगति पत्रक होता है इसमें अंक आपको फिल नहीं करना है, केवल छात्रों की जो ग्रेडिंग है वो फिल करना है। जैसे आप देखेंगे कि प्रोजेक्ट के 20 अंक और जो लिखित मूल्यांकन है इसके तीस अंक। इसमें छात्र का जो भी ग्रेड आ रहा है वो लिख दें और इसके उपरांत ओवरऑल 50 अंकों में छात्र का क्या ग्रेड आ रहा है वो ग्रेड आपको इसमें लिखना है अर्धवार्षिक मूल्यांकन के लिए। इसी प्रकार वार्षिक मूल्यांकन के लिए छात्रों की ग्रेडिंग करना है 40 अंक प्रोजेक्ट और 60 अंक लिखित मूल्यांकन के लिए और ओवरऑल 100 अंकों में कौन सा ग्रेड छात्र का आया है वो आप लिख दें। इसके उपरांत 150 अंकों में छात्र की ग्रेडिंग क्या रहेगी वो आपको यहाँ पर कैलकुलेट करना होगा। इसके उपरांत सहशैक्षिक क्षेत्रों के मूल्यांकन की यदि हम बात करें तो इसकी भी ग्रेडिंग हमें प्रगति पत्रक पर देना होता है। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि ग्रेडिंग हमने लिखा हुआ है। अब ग्रेडिंग कहाँ से लिखें तो ग्रेडिंग जो वार्षिक अभिलेख पत्रक होता है, वार्षिक परिणाम अभिलेख पत्रक, इस पत्रक से हमें ग्रेडिंग करना होगा। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर सहशैक्षिक क्षेत्रों का जो मूल्यांकन है इसमें छात्रों को अंक हमने दिए हैं, तो इन अंकों के आधार पर छात्रों की आप ग्रेडिंग करें। जो भी छात्र ने अंक प्राप्त किया है इन अंकों के आधार पर हम प्रगति पत्रक में ग्रेडिंग अंकित करते हैं। इसके उपरांत इसमें कुछ बेसिक जानकारियाँ और फिल करना होता है, जैसे शिक्षक का अभिमत आप इसमें लिख सकते हैं, वार्षिक परिणाम का ग्रेड आपको यहाँ पर अंकित करना होगा। रिमार्क में यदि आपको कुछ अतिरिक्त लिखना हो तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। इसके उपरांत एक कॉमन क्वेश्चन है जो शिक्षकों का आता है। यहाँ पर प्रधान अध्यापक जो हैं अपने हस्ताक्षर और पदमुद्रा लगा दें, वहीं कक्षा अध्यापक जो हैं अपने हस्ताक्षर कर दें। यहाँ पर जो क्वेश्चन आ रहा था शिक्षकों का, जो कि सामान्य सा क्वेश्चन है कि उक्त विद्यार्थी को किस कक्षा में कक्षा उन्नति देना है, तो इसमें स्पष्ट रूप से बता दें कि जिस कक्षा के छात्र की आप अंक सूची जो प्रगति पत्रक हैं वो तैयार कर रहे हैं, जैसे सत्र 2021-22 जो कि वर्तमान सत्र है, इस वर्तमान सत्र में यदि कोई छात्र कक्षा तीन में था और उसका प्रगति पत्रक हम तैयार कर रहे हैं, तब यहाँ पर कक्षा उन्नति यदि छात्र उत्तीर्ण हो जाता है तब उसको कक्षा उन्नति अगली कक्षा में हमें देना है। जैसे कक्षा तीन का हमने प्रगति पत्रक तैयार किया तो यहाँ पर कक्षा चार लिखना है हमें कि कक्षा चार में छात्र को कक्षा उन्नति दी जाती है। या इसे हम ऐसे समझें कि वर्तमान सत्र में जिस सत्र का आप रिजल्ट तैयार कर रहे हैं उस सत्र में छात्र जिस भी कक्षा में होगा उससे एक अगली कक्षा में छात्र को कक्षा उन्नति देना है। जैसे कक्षा दो में यदि कोई छात्र है तब उसकी कक्षा उन्नति कक्षा तीन में आएगी। तो इस प्रकार से आपको क्लास प्रमोट करना होता है इसमें। इस प्रकार हम वार्षिक परिणाम अभिलेख पत्रक एवं छात्रों के प्रगति पत्रक बहुत ही आसानी से तैयार कर सकते हैं। ये थी प्रगति पत्रक और वार्षिक परिणाम अभिलेख पत्रक तैयार करने संबंधी एक महत्वपूर्ण जानकारी। आशा है जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं कुछ इसी प्रकार की जानकारी के साथ में अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।